उत्तम तीर्थों में स्नान करने वाला, सुंदर शरीर वाला एवं सुखों का बहुत ही भोग करने वाला ऐसा जातक होता है जिसकी जन्म कुंडली के नवे घर में शुक्र देवता बैठे होते हैं। देवता, ब्राह्मण, गुरु एवं गौ सेवक होता है तथा पवित्र रहने वाला एवं अपने स्व के उपार्जित धन से धनी होता है। ऐसा जातक बहुत ही आनंद पूर्वक अपना जीवन बिताने वाला होता है। स्त्री, मित्र और श्रेष्ठ पुत्रों से संपन्न भी ऐसा जातक होता है। उन्नतशील, अच्छा कार्य करने वाला एवं अच्छे मित्रों के साथ रहने वाला तथा रूपवान, गुणवान एवं धार्मिक होता है। ऐसा व्यक्ति प्रसन्नचित रहने वाला एवं अतिथि, देवता, गुरु, गौ ब्राह्मणों की सेवा करने वाला भी ऐसा जातक होता है। तीर्थ यात्रा में भी ऐसा जातक बहुत सा धन खर्च करता है एवं अपने धन को और वाहन को देख करके बड़ा ही खुश रहता है। किसी साधु संत के समान रहने वाला, मुनि के समान रहने वाला, क्रोधहीन, धर्म और विवेक से युक्त ऐसा जातक देखा जाता है। ज्ञानी, सुखी एवं धनी तथा राजाओं से भी पूजित ऐसा जातक होता है। नम्र लोगों का प्रिय एवं तपस्वी स्वभाव के स्त्री और पुत्र भी इसके होते हैं। ऐसा जातक अपने जन्म के समय से 15वें वर्ष में बहुत अधिक लक्ष्मी को प्राप्त करने वाला भी होता है। तो कुल मिलाकर के नवम भाव में अगर देखें, अगर शुक्र बैठा हो तो निश्चित रूप से ऐसा जातक बहुत ही गुणवान, शीलवान एवं धार्मिक होता है, धन धान्य आदि से संपन्न होता है। तो आप अपनी कुंडली देखिए और अपने ग्रहों का आकलन कीजिए। अगर आपको लगता है कि आपके जीवन में परेशानी है, दुख है या फिर किसी ग्रह के वजह से तकलीफें पा रहे हैं आप, तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं। आप कहीं भी रहते हो, फोन पर अपनी कुंडली दिखा करके उचित सलाह ले सकते हैं और आपको अपने जीवन में क्या करने से सुख शांति मिलेगी, इस बात को हम विधि पूर्वक आपकी कुंडली देख करके सलाह दे देंगे। तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं, ठीक है।